बहकी सभी जुबां है, हम हैं हजारों में, अब की कमी जरा है, हर चीज खास है, अब है जो है वो समा।
हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ मीशो से मैंने कुछ आर्टिफिशियल प्लांट्स और रियल प्लांट्स जो मंगाई है उनके रिव्यू करने वाली हूँ। ये सबसे पहला प्लांट्स आप देख सकते हो, मैंने ये अभी अभी मंगाया है। ये दिखने में बहुत ही प्यारा लग रहा है, बट थोड़ा सा मैंने जो सोचा था उससे थोड़ा सा छोटा है, बट दिखने में बहुत ही ज़्यादा क्यूट लग रहा है। बिल्कुल ये रियल लग रहा है, जैसे रियल प्लांट्स जो होते हैं वैसा लग रहा है। इसमें शाइन भी बहुत ही अच्छा शाइन आया है, आप देख सकते हो इसके पत्तों में बहुत ही अच्छा ब्यूटीफुल सा शाइन है। तो ऐसे लगता है हमें कि बिल्कुल ये रियल है, बट इसका साइज थोड़ा सा छोटा है। आप चाहते हो कोई आ, मतलब टीवी के ऊपर या फिर टेबल के ऊपर रखे रखना तो ये आप रख सकते हो। इसमें आप देख सकते हो एक पत्ता भी एक्स्ट्रा आया है। कभी आपका पत्ता खो गया, एक कुछ हो गया तो ये पत्ता एक्स्ट्रा लगा सकते हो। तो मुझे तो पर्सनली अच्छा लगा, बट थोड़ा सा साइज़ में छोटा लगा। इसका प्राइस है वन सिक्सटी सेवन, बट मुझे थोड़ा डिस्काउंट के बाद वन सिक्सटी टू का पड़ा। पर्सनली मैं बताऊं तो ये मुझे क्यूट और अच्छा लगा, बट साइज़ में थोड़ा सा छोटा लगा। अगर आप भी मंगाना चाहते हो तो ये मंगा सकते हो। बिल्कुल दिखने में बिल्कुल ये नेचुरल लगेगा, जैसे आप टेबल वगैरह में रखते हो, आप देख सकते हो कितना नेचुरल लग रहा है ये। अच्छा है, मतलब थोड़ा छोटा है बट क्यूट सा अच्छा है। इसको मैंने अपने टीवी के ऊपर रखा है, आप देख सकते हो। यहाँ से मैंने जो व्यू लिखा है लिया है, पिक्चर लिया है, उसमें थोड़ा छोटा लग रहा है। इतना ही साइज आएगा, बट थोड़ा सा मैंने बोला आपको पहले भी थोड़ा सा छोटा है, बट क्यूट सा है, अच्छा है। अगले प्लांट्स मंगाया है, ये चार का सेट मिल रहा था मुझे ऑनलाइन में, मीशो में। तो मैंने एक सेट मंगाया है, चारों पौधे हैं इसमें। ये दिखने में बहुत ही क्यूट क्यूट सा लग रहा है, थोड़ा थोड़ा छोटे हैं, बट आप कहीं पे भी रख सकते हो इसको, जहाँ पे आप डेकोरेशन का सामान रखते हो वहाँ पे रखोगे तो ये बहुत ही क्यूट लगता है। ये आप एक देख सकते हो कितना नेचुरल लग रहा है। ये चारों ही जो पौधे हैं वो बहुत ही ज़्यादा नेचुरल लग रहा है, किसी को पता ही नहीं चल रहा है कि ये मतलब आर्टिफिशियल हैं। तो आप ये डेफिनेटली मंगा सकते हो। ये प्राइस भी बहुत ही अच्छा है इसका, मुझे इसको टू ट्वेंटी सेवन का पड़ा था शायद। अभी मैं यहाँ पे प्राइस लगा दूँगी, आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, मुझे तो बहुत अच्छा लगा। आप यहाँ पे आप मैं थोड़ा सा निकाल के भी दिखा देती हूँ। इस टाइप से छोटा सा आपको एक कप मिलेगा और उसमें से वाइट कलर का कुछ चूना टाइप का लगा हुआ है। ये थोड़ा सा अंदर से टूटा हुआ है, बट इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, दिखेगा नहीं, ये अंदर के साइड रहेगा। आप देख सकते हो कितना ज़्यादा नेचुरल लग रहा है, मुझे तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। तो इस इस बीच में मैं एक चीज़ बताना चाहती हूँ। मैं एक आ, इस टाइप का ही आर्टिफिशियल प्लांट जो मैं एक मार्केट से भी लेके आई थी, यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाना चाहती हूँ उसमें और इसमें कितना फ़र्क है, आप देख सकते हो। इसमें आप देख सकते हो बिल्कुल भी ये नेचुरल नहीं लग रहा है। ये फ्लावर वाला मैं मार्केट से लेके आई थी, फोर्टी रुपीज़ का था शायद, फोर्टी या फोर्टी फाइव रुपीज़ का था। तो मैं, मुझे ये जो चार मैंने जो पौधे मंगाए हैं ये मुझे को फिफ्टी या फिर फिफ्टी फाइव रुपीज़ का पड़ा, बट कितना ज़्यादा नेचुरल लग रहा है। ये फोर्टी फाइव का मिला मुझे मार्केट से, तो कितना ज़्यादा ऐसे मतलब बिल्कुल अच्छा नहीं लगा मुझे तो। तो आप खुद ही यहाँ पे फ़र्क देख सकते हो। ऑनलाइन में बोलते हैं ऑनलाइन में अच्छा नहीं मिलता है, बट कोई कोई इतना अच्छा सामान मिल जाता है हमें। तो मुझे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। अगर आप भी चाहते हो अपने घर को खूबसूरत बनाना तो ये डेफिनेटली मंगा सकते हो। आप देख सकते हो मैंने इन प्लांट्स को ऐसे सजा दिया है। यहाँ पे थोड़े लाइटिंग वाइटिंग भी लगा दूंगी तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगेगा लाइटिंग लगाने के बाद। ये अगली चीज़ मंगाई है मैंने लकी बैम्बू। ये बिल्कुल नेचुरल है, ये ओरिजिनल प्लांट्स प्लांट्स हैं। मैंने ये आ, वैसे बोलते हैं घर में रखना इसको अच्छा होता है, इसलिए मैंने मंगाया है। ये आप देख सकते हो ये बहुत ही अच्छा नेचुरल प्लांट्स के आया है। इसकी पैकिंग भी बहुत ही अच्छी है। एक कांच के जार में आया है, कांच भी बिल्कुल सही सलामत आया है, बिल्कुल भी क्रैक नहीं है। इस लकी बैम्बू को लेने का मुझे बहुत टाइम से शौक़ था। सब बोलते हैं कि ये घर में रखना अच्छा होता है, बट I don't know कैसा होता है, बट मुझे शौक़ था तो मैंने मंगा लिया। बट आया भी बहुत ही अच्छा है। मीशो की पैकिंग एक नंबर है, बहुत ही अच्छी तरीके से पैकिंग है। आप देख सकते हो इसमें जड़ भी है और बिल्कुल भी टूटा नहीं है। इसमें प्लांट्स भी सही आया है और जो कांच की पॉट है वो भी बिल्कुल सही सलामत आया है। मुझे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। मैंने इसमें जो रंगी बिरंगी स्टोन है उसको डाल के इसमें पानी भर के रख दिया है। और इसका प्राइस है मीशो में टू सिक्सटी फोर। अगर ये आप मंगाना चाहते हो तो डेफिनेटली मंगा सकते हो। मैं तो हाईली रिकमेंड करती हूँ कि ये बहुत ही अच्छा प्लांट्स है, आप घर पे रखना चाहो तो ये रख सकते हो। मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद आया ये लक्की बैम्बू। मैं नर्सरी में भी लेने गई थी, बट इसका प्राइस वहाँ पे साढ़े तीन सौ रुपया बताया था, तो मैं नहीं लेके आई। मीशो में बिल्कुल सही प्राइस में मुझे मिल गया। और अगली चीज़ मैंने घर के लिए मंगाया है मनी प्लांट। ये बिल्कुल नेचुरल है, ओरिजिनल वाला है, ये डुप्लीकेट आर्टिफिशियल नहीं है, आप देख सकते हो। जब मैंने इसको मंगाया था तो ये पॉट अलग सा आया था और मनी प्लांट्स अलग आया था। इस इन दोनों के प्राइस अलग अलग हैं। ये मनी प्लांट की पेड़ को मैंने मंगाया था वन सिक्सटी टू रुपीज़ का। जब ये मनी प्लांट आया था इसमें कोई पॉट नहीं था, आ, ये इस टाइप से आया था, आप देख सकते हो प्लास्टिक की थैली में बांध के आया था। पैकिंग सही थी बट इसमें कोई पॉट नहीं था। और मैंने इसके लिए कांच की पॉट स्पेशली मंगाया है। मैंने मुझे ये फोर सेवेंटी नाइन का पड़ा था।
तो इसमें थोड़ा पॉट का जो साइज़ है वो अलग टाइप का आया था, बट मुझे पसंद आया तो मैंने ये रख लिया। मैंने इस पॉट में थोड़ा बहुत कलरफुल जो स्टोन होता है उसको डाल के और मनी प्लांट को डाल दिया था साफ़ पानी लेके। ये आप देख सकते हो मेरा मनी प्लांट थोड़ा बहुत बड़ा हो गया है। जब मैंने मंगाया था तब ये बहुत छोटा था, तो इसमें मैंने पानी भी डाली थी, पानी भी थोड़ा कम होता जा रहा है। तो मैं इसमें फिर से साफ़ करके ये पॉट को भी साफ़ करूँगी और मनी प्लांट को भी साफ़ करके पानी वापस डाल दूँगी। आप यहाँ पे देख सकते हो छोटे-छोटे कीड़े टाइप के लगे हुए हैं। मैं इसको अभी थोड़ी आ, कल या परसों में साफ़ कर दूँगी। तो जैसे आप एक डेढ़ महीने में इस मनी प्लांट की पानी चेंज कर सकते हो, नहीं तो यहाँ पे आप देख सकते हो छोटे-छोटे कीड़े टाइप के लग जाते हैं। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। फिर मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।